गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं अजय कुमार सिकरवार। आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ लेक्चर थ्री motion. तो इसमें अपन क्या स्टडी करने जा रहे हैं कि जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था पिछले लेक्चर मैंने डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बारे में बता दिया था, मैंने एसआई यूनिट के बारे में बता दिया था, सीजीएस यूनिट के बारे में, पद्धति सिस्टम के बारे में बता दिया था मैंने, एफपीएस और मैंने एसआई यूनिट के सारे, मैंने बोलूँ फंडामेंटल यूनिट्स के बारे में बता दिया था कंप्लीट। और <coughs> मैंने सारे ड्राइव यूनिट, मैं बोला फंडामेंटल यूनिट का यूज कैसे करते हैं और इसकी हेल्प से। अब इससे आगे अपन आज पढ़ने जा रहे हैं, तो आज अपन पढ़ेंगे speed और velocity, acceleration, और पढ़ेंगे अपन एक समान त्वरित गति से, मतलब अगर कोई चीज़ एक समान, मतलब एक फिक्स वे में मतलब एक्सलेट हो रही है, अगर उसका acceleration कैसा है, फिक्स है, मतलब एक समान है, ठीक है, कांस्टेंट है, तो उसके लिए गैलीलियो ने समीकरण दिए थे, उनके बारे में पढ़ेंगे, ग्राफ के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद projectile motion के बारे में पढ़ेंगे। तो अपन स्टार्ट करते हैं टॉपिक। अगर आपको ये चैनल अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। और इसके जरिए अपन ना पूरी साइंस कवर कर सकते हैं। और साइंस किसी भी EXAM में बहुत ही ज़्यादा आजकल, जैसे कि मैं रेलवे की बात करूं तो रेलवे में साइंस का बहुत बड़ा एक पार्ट कंसिडर किया जाता है। तो आप स्टार्ट करते हैं। चलो, पहला पॉइंट होता है कि speed क्या होती है। हमारा पॉइंट क्या है, speed क्या होती है। अगर मैं बोलूं speed और velocity को लेके पॉइंट की बात करूं, speed और velocity, speed को बोलते हैं चाल और इसको बोलते हैं वेग। पॉइंट में डिफरेंस क्या है कि speed को अपन मैं बोलूं speed इक्वल टू होता है, speed को मैं एस से नोट कर दूं, speed एस इक्वल टू होता है, चाल बराबर क्या होता है, दूरी बट्टे समय। speed इक्वल टू क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो डिस्प्लेसमेंट, अब मैं डिस्प्लेस नहीं बोलूंगा, यहाँ पे बोलूंगा डिस्टेंस। क्या बोलूंगा, डिस्टेंस, डिस्टेंस अपॉन टाइम। और यहाँ पे जो शब्द मैं बोलूंगा, जो velocity को वी से नोट करते हैं, यहाँ पे मैं बोलूंगा velocity होती है कि डिस्प्लेसमेंट, यहाँ पे चेंज इन डिस्प्लेसमेंट, तो डिस्प्लेसमेंट की बात करते हैं, यहाँ पे किसकी बात करते हैं, डिस्प्लेसमेंट। अब डिस्प्लेसमेंट मैं आपको बता चुका हूं अपॉन क्या, तो यहाँ पे लिखते हैं अपन डी एक्स ओवर क्या, D T, displacement, change displacement, change in displacement, और किस, किसमें, टाइम में। तो ये क्या है, टाइम। एक फिक्स टाइम इंटरवल में, एक फिक्स डायरेक्शन में जो चेंजेस हुआ उसे बोलते हैं हम velocity. और speed होती है कि कहीं भी कोई भी दूरी हम कवर करके गए, और speed हमेशा मैंने बताया था पॉजिटिव होती है, और जो डिस्प्लेसमेंट होता है, जो velocity होती है, मैं बोलूं यहाँ पे velocity speed क्या है हमेशा, मैंने बोला कोई हमने एक फिक्स डिस्टेंस कवर की, और डिस्टेंस मैंने कहा कि जैसे कि मैं यहाँ से आगरा गया और आगरा जाने में मैंने कहा कि मैं 100 किलोमीटर दूरी डिस्टेंस कवर की, तो 100 किलोमीटर जो डिस्टेंस कवर की वो मैंने दो आवर में कवर की, तो हमारी जो speed निकल के आ गई 50 किलोमीटर प्रति आवर। लेकिन अगर मैं डिस्प्लेसमेंट की बात करूं तो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन की बात करते हैं इसमें, जो velocity की बात करूँ तो डिस्प्लेसमेंट जो शब्द है एक पर्टिकुलर टाइम, तो velocity है change in displacement with respect to time. तो एक फिक्स्ड टाइम इंटरवल में मैं कहूँ एक T two minus T one, D T का मतलब, इसका मतलब होता है X two minus X one. तो एक फिक्स्ड टाइम इंटरवल में कितना हम डिस्प्लेस हुए एक फिक्स्ड डायरेक्शन में, अगर यहाँ पर एक शब्द जुड़ जाता है डायरेक्शन, इसलिए हम इसे बोलते हैं क्या, velocity. तो यहाँ पे बस हमें फॉर्मूले से काम है, हमें मेन काम है velocity हमें पता होना चाहिए और speed के बारे में पता चाहिए। तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बट्टे समय, हिंदी वालों के लिए। यहाँ क्या होता है, चेंज इन डिस्प्लेसमेंट, समय के साथ विस्थापन हुआ परिवर्तन क्या कहलाता है, वेग कहलाता है। अब पॉइंट आता है, अगला पॉइंट अपन पढ़ते हैं acceleration. अब यहाँ पे एक और चीज सीखते हैं, इनकी यूनिट कैसे लिखते हैं। डिस्टेंस को ऐसा यूनिट मैंने आपको क्या बताई थी कि अगर मैं कहूँ मुझसे कोई ने कहा speed कितनी है, S, S equal to D upon T, तो डिस्टेंस को मेजर मतलब लंबाई को मेजर करने के लिए एल और टाइम को मेजर करने के लिए टी, तो इसे लिखेंगे एल टी माइनस वन। ये होता है इसकी बीमा लिखने का तरीका। लेकिन इसकी यूनिट लिखनी हो तो डिस्टेंस को किसमें मेजर करते हैं, मीटर में, और समय को किसमें यूनिट को मेजर करते हैं, सेकंड में। तो इसकी यूनिट क्या हो गई, मीटर प्रति सेकंड। तो कई बार हमें डायरेक्टली पूछा जाता है कि इसकी यूनिट क्या होगी, और कई बार पूछा जाता है यूनिट की बजाय कि इसका बीमा क्या होगा, इसकी डायमेंशन क्या होगी। ठीक है, तो यूनिट और डायमेंशन के बारे में हमें कई बार, तो अगर मैं आगे की बात करूं यूनिट सेम velocity की, velocity की यूनिट क्या होगी, डीएक्स। ये एक्स क्या है, डिस्प्लेसमेंट, और एक तरीके डिस्प्लेसमेंट क्या है, डिस्टेंस की बात कर रहा है, लंबाई की बात कर रहा है, तो एल अपॉन क्या, समय क्या, टी, तो एल टी माइनस वन। तो यहाँ पे बीमा में कोई अंतर नहीं आया, ओनली किसमें अंतर आया कि ये होता क्या है या कंसीडर। तो velocity एक कंसीडर टर्म कैसी कंसीडर करेंगे, जो velocity है वो कैसी है, वेक्टर क्वांटिटी। कैसी है, वेक्टर क्वांटिटी। और जो speed है वो कैसी है, स्केलर क्वांटिटी। मतलब ये कैसी है, अदिश, और ये कैसी क्वांटिटी है, सदिश। तो अदिश और सदिश के बारे में भी मैं बता चुका था कि अदिश के, के वे राशियां होती हैं जिनमें ओनली मैग्नीट्यूड की रिक्वायरमेंट होती है, और सदिश राशियां वे राशियां होती हैं जिनमें मैग्नीट्यूड के साथ एक पर्टिकुलर डायरेक्शन की भी रिक्वायरमेंट होती है, तो हम बोलते हैं उन्हें वेक्टर क्वांटिटी। तो डिस्प्लेसमेंट क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है, और वेक्टर अपॉन ये क्या है, टाइम कैसी है, स्केलर क्वांटिटी है। तो वेक्टर अपॉन स्केलर मैं बोलूं सदिश अपॉन अदिश क्या होगा, सदिश होगा। तो जो velocity है वो कैसी क्वांटिटी है, सदिश। तो ये तो सदिश क्वांटिटी है, मैं बोलूं वेक्टर है, और ये कैसी है, जो speed है वो कैसी है, अदिश। तो ये क्वेश्चन हमें कई बार पूछे जाते हैं। मैं आगे कुछ चीजें बताऊंगा। acceleration, acceleration क्या होता है, कोई चीज जब मूव करती है तो ए जो acceleration होता है उसका ए बराबर होता है D V over D T. अब इसकी डेफिनेशन यहां से बनाने की चेंज करते हैं कि change in display, change in velocity with respect to time, अगर velocity में कोई चेंज हो रहा है टाइम के साथ तो वहाँ पे कोई चीज एक्सलेट कर रही है, क्या कर रही है, एक्सलेट कर रही है। तो इसे बोलूँगा मैंने V two minus V one upon T two minus T one. अगर कोई यहाँ पे एक और क्वेश्चन पूछा जाता है acceleration के बारे में, जब मैं बता रहा हूँ, पहला पॉइंट था speed ऑफ velocity, अगला पॉइंट है acceleration. ए बराबर होता है D V over D T, formula में याद रखना है, V two minus V one upon T two minus T one. तो यहाँ पे velocity में अगर कोई चेंज नहीं हो, मान के चलो velocity को वैसे ये कोई कांस्टेंट velocity है, तो वहाँ पे बी की V two minus V one में कितना डिफरेंस होगा, जीरो। और समय में कितना डिफरेंस होगा, समय तो लगेगा, समय में मान चलो कुछ भी हो एक्स, तो यहाँ पे जो velocity आएगी, जो acceleration आएगा वो क्या आएगा, जीरो। इसका मतलब ये आया कि कई बार हमें पूछा जाता है कि कोई, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर एक समान velocity से मूव कर रहा है, उसकी velocity कैसी है, कांस्टेंट है, तो वहाँ पे acceleration कितना होगा, तो हम कहेंगे जीरो। कितना होगा, जीरो। लेकिन इसकी यूनिट की बात करते हैं, ए बराबर मैंने क्या बोला, डीवी ओवर डी टी। तो ये velocity, velocity की यूनिट हम निकाल चुके हैं, क्या होती है, मीटर प्रति सेकंड। और टाइम की क्या होती है, समय की क्या होती है, टाइम। तो मीटर प्रति सेकंड। अब देखो मैं बोलूं ये क्या मीटर प्रति सेकंड, और समय की क्या होती है, टाइम की क्या होती है, सेकंड। तो ये क्या हो गई, मीटर प्रति सेकंड अपॉन क्या हो गई, सेकंड। तो ये क्या हो गई, मीटर प्रति सेकंड का स्क्वायर। तो ये acceleration की यूनिट पूछी जाए तो हम क्या कहेंगे, मीटर प्रति सेकंड। अगर इसकी मुझसे कोई बीमा पूछे, एल टी, देखो यूनिट एंड डायमेंशन और पूछा जाता है, अगर मुझे कोई इसकी, तो मैं क्या बोलूँगा कि जो velocity की हमने जो डायमेंशन लिखी थी, क्या लिखी थी, L T minus one upon नीचे क्या है टी, तो ये क्या हो जाएगी, एल टी माइनस टू। तो इस तरीके से हम डायमेंशन किसी भी यूनिट और डायमेंशन के बारे में बता सकते हैं। अब पॉइंट आया acceleration कैसी क्वांटिटी है, तो मैंने क्या कहा, चेंज इन velocity, मैंने speed नहीं कहा, change in velocity with respect to time. और velocity कैसी क्वांटिटी है, इस वेक्टर क्वांटिटी है, और वेक्टर अपॉन कैसी, स्केलर। मैं बोलूं सदिश अपॉन अदिश तो क्या आएगा, सदिश, क्या आएगा, सदिश। तो मैं बोलूं वेक्टर जो acceleration है वो कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी। इतनी बात हमें समझ में आ गई। अब अपन थोड़ा सा आगे और बढ़ते हैं कि जब हमें ये सब चीजें पता चल गई तो हमें कई बार फॉर्मूला, जैसे कि, तो मैं आपको आगे बता रहा हूँ कि जैसे कि हमें कोई कहे कि फॉर्मूला एफ जो फोर्स होता है वो क्या होता है, ये आगे चैप्टर में वैसे पढ़ेंगे। एफ इक्वल टू क्या होता है, हम जानते हैं एफ इक्वल टू होता है एम इंटू ए। तो एफ जो equal to M into A होता है, अब इसकी यूनिट पूछ ली जाए तो फोर्स की वैसे डायरेक्टली ऐसा यूनिट होती है न्यूटन, क्या होती है, न्यूटन। लेकिन अगर हमें कोई यहाँ से यूनिट पूछे तो एफ इक्वल टू क्या है, एम ए, और एम ए, एम क्या है, मास, मास की क्या होती है, किलोग्राम। ए क्या होता है, acceleration, acceleration की अपन ने अभी क्या निकाली थी बोलो, मीटर प्रति सेकंड उसके, तो ये क्या आ गई, किलोग्राम मीटर अपॉन सेकंड का उसके। अगर इसकी मैं डायमेंशन की बात करूँ तो किलोग्राम एम से नोट करते हैं, मास को किससे नोट करते हैं, कैपिटल एम से।
जो मीटर जो डिस्टेंस होती है या लंबाई होती है उसे एल से, अपॉन नीचे क्या है सेकंड, समय को सेकंड से टी से, तो ये क्या आ गई M L T minus two. तो इस तरीके से हमें कभी भी कोई पूछे कि इसकी यूनिट क्या होगी और डायमेंशन क्या होगी तो हम निकाल सकते हैं। तो धीरे धीरे हम अपने आप सारी चीजें आने लगती हैं। अभी तो बस अपन एक तरीका सीखा कि कैसे निकालते हैं। तो इसके आगे अपन और स्टडी करते हैं। अब देखो गैलीलियो जो थे उन्होंने तीन, जब कोई वस्तु एक समान acceleration से, acceleration कैसा है सेम है, सेम acceleration से क्या कर रही है मूव कर रही है। इसका मतलब क्या हुआ, acceleration सेम है, इसका मतलब क्या है वेलोस, एक तरीके से मैं बोलूं सेम acceleration है। तब उन्होंने तीन समीकरण दिए थे, तीन हमें क्या दिए थे फॉर्मूले दिए थे। क्या दिए थे, पहला दिया था v बराबर u plus A T, दूसरा दिया था s बराबर U T plus half A T square, और तीसरा दिया था v square बराबर होता है u square plus two A S. अब मैं आप लोगों को कुछ चीजें बताना चाहूंगा कि जैसे कि उन्होंने जो velocity, जो v point बोला था वो बोला था अंतिम वेग, मैं बोलूं लास्ट velocity, u बोला था इनिशियल velocity. इसका मतलब था कि जैसे कोई चीज मूव करना शुरू हुई, मैंने कहा कि मैं हूं और मैंने कोई गाड़ी, मेरे पास कोई कार है और मैं उसे क्या करना शुरू किया, चलाना शुरू किया। तो जब मैं उसमें जा रहा हूं तो उसका जो प्रारंभिक वेग क्या था और अंतिम वेग क्या है। जैसे कि मैंने कहा कि t इक्वल टू जीरो समय था तब मेरी velocity क्या थी, तो मैंने कहा कि u क्या था, मैंने velocity को क्या बोला u। और जब मैं यहां पर पहुंच गया, जब मैं यहां पहुंच गया तब मुझसे किसी ने पूछा कि अब बताओ अब इसका वेग क्या है। तो इसका मान चलो ये 10 मीटर प्रति सेकंड से मूव कर रही है, कितने से कर रही है, 10 मीटर पर सेकंड से। तो अभी मैंने माना कि ये, ये क्या है v, v equal to कितना है 10 मीटर प्रति सेकंड। U equal to माना कि स्टार्टिंग में कितना था 0 मीटर प्रति सेकंड, कोई चीज खड़ी हुई थी चलना, तो उसने इसमें यहां से यहां तक चलने में कुछ टाइम लिया होगा, कुछ टाइम कवर किया होगा। तो इस तरीके से हमें इसका मतलब यहां पे क्या हुआ होगा कि इनिशियल velocity u और लास्ट velocity क्या है v। अब हमें टाइम पता है यहाँ t इक्वल टू जीरो, यहाँ t इक्वल टू बोल दिया कि टेन सेकेंड, कितना लिया यहाँ से यहाँ तक पहुंचने में टेन सेकेंड का समय लिया इस velocity में। अब पॉइंट आया कि v पता है हमें, u पता है हमें, t पता है, तो हम क्या निकाल सकते हैं, a निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे acceleration निकालने का तरीका, अब इसी को अपन थोड़ा सा यूज करके जब अपन projectile motion पढ़ेंगे तो इन्हीं तीन यूनिट को अलग तरीके से इन्हीं तीन फॉर्मूलों को यूज करते हैं कि वहां पे इनिशियल velocity क्या होती है u और फाइनल velocity क्या होती है v। लेकिन वहां पे जो acceleration होता है वो a ना होकर के ग्रेविटी, मतलब जैसे कि गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में अपन पढ़ते हैं, ग्रेविटेशनल जो फोर्स के बारे में पढ़ते हैं, तो जैसे कि कोई भी पेड़ कोई भी पेड़ से कोई आम गिरा तो आम गिरने पर क्या है, नीचे की तरफ आता है। तो नीचे क्यों आता है? क्योंकि उसे जो अर्थ है वो अपनी तरफ क्या करती है, खींचती है। अर्थ जो अपनी तरफ खींचती है तो किस velocity उस तो वो एक acceleration, एक फोर्स जनरेट करती है, जिसे अपन दूसरी भाषा में बोलेंगे भार। क्या बोलेंगे? वेट। तो जो भार बोलेंगे वो अपन अभी सीखेंगे। तो लेकिन अभी अपन क्या देखते हैं, v बराबर u, अब मैं क्या कहूंगा, प्लस का जी टी। अब देखो अगला फॉर्मूला एस, एस को एस क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट, यू तो यू छोड़ा, टी को टी छोड़ा, लेकिन अपन ने क्या चेंज किया, acceleration कौन सा लिया, ग्रेविटेशनल, तो ए जी टी स्क्वायर। और यहाँ क्या होगा, वी स्क्वायर बराबर क्या होगा बोलो, U square plus two G S. तो ये तीनों फॉर्मूले अपन projectile motion जब चैप्टर अभी इसमें पढ़ेंगे तब कवर करेंगे। तो यहाँ तक कवर करने के बाद में मैं आपको बताता हूँ ये तीनों जो इक्वेशन थी इन्हीं की हेल्प से अपन projectile motion पर फॉर्मूले बना के तैयार करते हैं। कभी कभी पूछ लिया जाता है कि उन्होंने क्या क्या ये दिया था। अब मैं आपको कुछ चीजें और बताने जा रहा हूँ कि जैसे कि हमसे किसी ने कहा कि मुझसे किसी ने कहा कि अब इनके ग्राफ के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूँ। मैं एक ग्राफ बताना चाहूंगा कि ये डिस्प्लेसमेंट और ये क्या है, टाइम। डिस, अब देखो मैं डिस्प्लेसमेंट और टाइम के बीच में जो ग्राफ सिखा रहा हूं आपको, यहाँ पर दो ऑब्जेक्ट हैं ए और बी, दोनों मूव कर रहे हैं, ए भी मूव कर रहा है और बी भी मूव कर रहा है, लेकिन एक समान velocity से मूव कर रहे हैं। जो velocity है वो कैसी है, एक समान है। अगर एक समान velocity से मूव कर रहे हैं तो हमें ये कैसे पता चलेगा किसकी velocity ज्यादा है और किसकी velocity कम है? तो इसे बोलते हैं इसका स्लोप, मतलब हिंदी में बोलते हैं प्रवणता। तो जिसका स्लोप ज्यादा होगा, जिसका स्लोप ज्यादा होगा वो ज्यादा velocity से मूव कर रहा है, उसकी velocity कैसी है, ज्यादा। ये बात याद रखना है। और स्लोप को अपन नोट करते हैं, स्लोप इक्वल टू होता है माइनस का टेन थीटा। क्या होता है, माइनस का टेन थीटा। स्लोप क्या होता है, टेन थीटा से नोट करते हैं। तो जो टेन थीटा, टेन थीटा की जो वैल्यू होती है, जो टेन थीटा की वैल्यू होती है ठीक, वो क्या होती है, जीरो से लेके और नाइन्टी की तरफ अपन जैसे जैसे बढ़ते हैं तो टेन थीटा की वैल्यू क्या होती है, इंक्रीज होती है। क्या होती है, इंक्रीज होती है। तो जो स्लोप है वो भी बढ़ता जाएगा, और जब स्लोप बढ़ता जाएगा तो हम कहेंगे सीधी सी बात कि जिसका स्लोप ज्यादा उसकी velocity भी क्या होगी, ज्यादा होगी। तो इसका मतलब ए की velocity कैसी है, ज्यादा है किससे, बी से, स्लोप से भी। अब हमें कई बार आप पूछ ले कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट और टाइम के बीच में ग्राफ बताओ, दो बस ऑब्जेक्ट मूव कर रहे हैं तो बताओ इनमें से कौन सा ग्राफ सही है। तो हमें कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो हम ऐसे क्वेश्चन का आंसर इसी तरीके से देंगे कि जिसकी velocity ज्यादा है उसका जो स्लोप होगा वो कैसा होगा, ज्यादा होगा, और जिसकी velocity कम है उसका स्लोप कैसा होगा, कम होगा, उसकी प्रवणता कैसी होगी, कम होगी। अब कई बार हमें क्या करता है कि तीन चार ग्राफ दे देता है और कहता है इनमें से कौन सा ग्राफ सही है। तो ये बताओ, अगर मैंने आपसे कहा कि ये टाइम है और ये क्या है, ये मैं कहूं डिस्प्लेसमेंट है, अगर मैं टाइम और डिस्प्लेसमेंट के बीच में कोई मुझसे कहे क्या ये ग्राफ पॉसिबल है, कोई वस्तु यहाँ से मूव करते हुए, तो ये हम कहेंगे कि नहीं, यहाँ पे एक समय पर, एक समय पर टाइम देखो यहाँ पे भी टी वन मान लूँ मैं, तो यहाँ पर भी तो समय, तो इसका मतलब एक ऑब्जेक्ट है वो दो जगह दिख रहा है, कितनी जगह शो हो रहा है, इस जगह और इस जगह। क्या एक ऑब्जेक्ट, एक पॉइंट, कोई एक चीज एक समय पर दो जगह पर हो सकती है? नहीं। तो ये ग्राफ कैसा हो गया, गलत। तो हमें ये चीज भी दिमाग में रखनी है कि टाइम कभी भी एक समय पर कभी भी कोई चीज दो जगह शो नहीं हो सकती। तो हमें कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो अपन आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। अब एक टॉपिक, एक नया टॉपिक सीखते हैं, projectile motion. Projectile motion में क्या होता है कि projectile motion में क्या होता है, जैसे कि अपन कोई बॉल फेंक रहे हैं, मैंने कहा अपने बॉल थ्रो की और बॉल किसी एंगल पे थ्रो की, ये बॉल को क्या किया, मूव कराया। अगर मैंने बॉल को मूव कराया तो ये जो पॉइंट था यहाँ से मैंने बॉल को क्या किया, थ्रो किया, किस वेग से किया, यू से। तो यहाँ पे मैं खड़ा हुआ तो मैंने क्या किया, बॉल को क्या किया, थ्रो किया। बॉल को थ्रो करने पर बॉल को यहाँ से यहाँ तक फेंका, तो इसे बोलते हैं एक्स डायरेक्शन में जो होता है इसे बोलते हैं range, कि बॉल ने कितनी दूरी कवर की, इसे बोलते हैं हिंदी में परास। क्या बोलते हैं, परास। और बॉल ने क्या किया, जब हमने बॉल को फेंका तो किसी एंगल पे फेंका तो हमने क्या, ये बोलती है हाइट। क्या होती है, हाइट, कि बॉल ने क्या हाइट भी कवर की, बॉल ने क्या एक डिस्टेंस जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है वो भी कवर की और वर्टिकल डिस्टेंस है वो भी। तो वर्टिकल को बोलते हैं हाइट और हॉरिजॉन्टल जो डिस्टेंस होती है उससे बोलते हैं range. क्या बोलते हैं, range. अब पॉइंट आया कि यू वेग से फेंका और कितने एंगल पे फेंका, थीटा को एंगल पे फेंका। तो इसके दो फैक्टर होते हैं, एक तो हॉरिजॉन्टल फैक्टर होता है, एक वर्टिकल। तो इससे आगे मैं आपको सिखाता हूँ कि जब मैंने बॉल को फेंका तो इसे मैं डायरेक्टली आपको सिखाऊँगा वैसे तो, पर पहले थोड़ा सा बेसिक कंसेप्ट सीख लेते हैं कि जैसे कि मैंने बॉल को ये बाई डायरेक्शन में ये क्या है एक्स, तो इसके दो फैक्टर हुए। मैंने कहा बॉल किस वेग से फेंकी, यू से, कितने एंगल पर फेंकी, थीटा पर। तो इधर हुआ you cos theta, इधर क्या होगा, जिधर ये, इधर क्या होगा you sine theta. इसका मतलब जो बॉल थी उसका जो you x है, एक्स डायरेक्शन में जो velocity है वो you cos theta है और वाई डायरेक्शन में जो velocity है वो you sine theta. Ball एक समय पे आके maximum height पे कवर हुई, बॉल आगे बढ़ती गई, फिर उसके बाद में क्या हुआ, उसकी velocity मतलब एक तरीके से मैं बोलूं वो उसकी जो हाइट है वो घटना शुरू हुई। तो इस पॉइंट पे जो बॉल थी उसका velocity थी वो ओनली एक ही डायरेक्शन में थी, कौन सी थी, यू एक्स और you x थी ओनली you by में इधर कितनी होगी, ऊपर तो अब जा नहीं रही है, तो you by equal to कितना हो गया, जीरो। अब उसके बाद में बॉल क्या होगी, नीचे जाना शुरू होगी, और इस पॉइंट पर आकर के बॉल क्या होगा कि इसका जो अंतिम वेग होगा, मैं बोलूं जो बाई डायरेक्शन में जो वेग होगा you by, वो तो कुछ होगा, लेकिन you x जो होगा वो क्या होगा, you x equal to क्या हो जाएगा, जीरो। अब हमें इतनी बात समझ में आती है तो इसे बोलते हैं हम हाइट। क्या बोलते हैं, हाइट। यहां से यहां तक क्या बोलते हैं, एच, हाइट। और इसे क्या बोलते हैं हम, range. क्या बोलते हैं, range, परास। यहां से हमें बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये टॉपिक अगर मैं बोलूं यहाँ से हर EXAM में एक या दो क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। रेलवे की बात करूं तो बहुत ज्यादा हंड्रेड परसेंट चांस होते हैं यहाँ से क्वेश्चन आने का। तो यहाँ से अब क्वेश्चन कैसे बनता है, देखो हमने जो तीन इक्वेशन पढ़ी थी, एक क्या पढ़ा था, v बराबर u plus A T, A T की जगह हम कहेंगे v बराबर क्या होता है, u plus G T. अब मैं बोलूं अगर इसका x डायरेक्शन में बोलूं तो we x होगा, क्या होगा, we x बराबर क्या होगा बोलो, ये एक ही डायरेक्शन के लिए फॉर्मूला होते हैं, किसके लिए होते हैं, ओनली वन डायमेंशन। तो we x बराबर क्या होगा, you x plus क्या होगा, जी इंटू टी। और वी वाई बराबर क्या होगा बोलो, वाई डायरेक्शन में क्या होगा, वी वाई बराबर U Y plus G T. अब मैंने कहा कि मैं वाई डायरेक्शन के फैक्टर को लूं तो यहां से यहां तक जो समय लगेगा टी, उतना ही समय कहां से कहां लगेगा, यहां तक लगेगा। तो यहां पे तीन चीजें अपन स्टडी करेंगे, एक तो करेंगे हाइट, क्या स्टडी करेंगे, हाइट, दूसरा करेंगे range, और तीसरा पॉइंट स्टडी करेंगे। अगर मैं तीसरा ना बोल के उसे फर्स्ट पॉइंट बोलूं तो वो क्या होगा, टाइम पीरियड। जो इसका जो टोटल टाइम है इसे बोलते हैं क्या, time of flight, time of flight, इसे बोलते हैं उड्डयन काल। हिंदी में क्या बोलते हैं, उड्डयन काल। तो अब उड्डयन काल जो होगा, तो मैंने कहा जिसने जो मैं यहां पे बोलूं टी बराबर क्या होगा, तो मैं बोलूं जो इसका वेग था, जो अगर मैं बाई फैक्टर को लेके चलूं तो बाई फैक्टर कुछ समय बाद क्या होगा, मैं इस इक्वेशन में रखूं v बराबर u plus क्या जी टी। अब मैं v by बराबर u y कहूंगा तो जो इनिशियल velocity थी वो कितनी थी, u sine theta. Final velocity कितनी थी बताओ, बाई डायरेक्शन में इस पॉइंट पर, यहां से यहां तक, इस पॉइंट पे velocity कितनी होगी, जीरो। तो वी वाई बराबर कितना हो गया, जीरो, और यू वाई बराबर क्या हो गया, you sine theta. अब हम अर्थ से ऊपर जा रही हैं, बॉल कहां जा रही है, अर्थ से ऊपर जा रही है, तो यहाँ पे जो जी की वैल्यू है वो कैसी होगी, माइनस का जी, ग्रेविटी के अपोजिट जा रहे हैं तो माइनस का जी इंटू क्या होगा, टी। तो यहां से फॉर्मूला बन के आएगा u sine theta equal to हम क्या लिख सकते हैं, जी टी। तो टी बराबर क्या होगा बताओ, u sine theta upon g. अब ये हो गया हमारा टाइम। अब टोटल टाइम यहां से यहां तक कितना लगा, टू टी, तो टू टी टाइम लगा, कितना लगा, टू टी। तो टी प्लस टी बराबर इसे डिनोट करते हैं कैपिटल सी से, जिसे कहते हैं time of flight capital T, उड्डयन का। तो टी टू टी, तो टी की वैल्यू हमें पता है, तो ये क्या हो गया टू टी बराबर क्या लगेंगे, two u sine theta upon U sine theta upon G. तो हमें टी की वैल्यू निकालना आ गई। अब टी की वैल्यू आ गई समझ में, तो अब मैं बोलूं यहाँ से यहाँ तक कोई चीज जो डिस्टेंस कवर करती है, अगर मैं बोलूं तो इसने क्या किया, ओनली एक्स डायरेक्शन में। अगर मैं बोलूं तो range की बात करूं तो हमने एक फॉर्मूला पढ़ा है कि चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। speed बराबर क्या होता है, velocity अपॉन, सॉरी speed बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो यहाँ से यहाँ तक उसने कितनी डिस्टेंस कवर की उसे बोला आर। क्या बोला, आर। तो आर अगर मैं डिस्टेंस बराबर लिखूं, आर बराबर लिखूं, मैं बोलूं speed बराबर क्या होता है, speed इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। और डिस्टेंस यहाँ कितनी है, आर, और टाइम कितना है, मैं कहूँ टू टी, कितना है टू टी, यहाँ से यहाँ तक कितना है टू टी। तो डी बराबर क्या होगा बताओ, आर बराबर क्या होगा, टू टी इंटू क्या होगा S, two T into speed S. तो टू टी और टी की वैल्यू बताओ कितना है, two U sine theta, two U sine theta upon क्या है बोलो जी, टी की वैल्यू यू साइन थीटा है, तो टू टी की two U sine theta upon G. S जो speed है वो एक्स डायरेक्शन में कितनी है, यू कॉस थीटा, इंटू क्या करना पड़ेगा, यू कॉस थीटा। तो यहाँ से जो आर की वैल्यू आएगी वो आएगी two U sine theta cos theta. अब देखो यू इसके साथ है तो टू यू स्क्वायर हो जाएगा, अपॉन क्या होगा जी। तो यहाँ से आर का जो फॉर्मूला बनके तैयार हो गया वो होगा यू स्क्वायर। ये फॉर्मूला बनेगा two sine theta cos theta, ये क्या होता है साइन टू थीटा का, ट्रिग्नोमेट्री से हम जानते हैं, sine two theta upon G. तो ये आर का फॉर्मूला बन गया U square sine two theta upon G, और ये किसका बन गया कैपिटल टी, इसे बोलते हैं time of flight. अब मैं एक और फॉर्मूला बताता हूँ, हाइट एच बराबर, ये डायरेक्टली याद रख लो, U square sine square theta upon two G. तो ये डायरेक्टली तीन फॉर्मूले हमें याद रखनी है, हमें ये डेरिवेशन कभी नहीं पूछा जाएगा, हमें डायरेक्टली फॉर्मूले पूछे जाते हैं, तो हमें फॉर्मूले आने चाहिए। तो मैं आपको क्या कौन कौन से तीन फॉर्मूले बताए, एक तो मुझे टी की वैल्यू पता, टी का फॉर्मूला पता होना चाहिए, एक आर का और एक एच का। अब हमें कई बार पूछा जाता है कि बताओ बॉल, यहाँ से क्वेश्चंस कैसे बनते हैं, हमें पूछा जाता है ये बताओ कि जो हमने बॉल जो थ्रो की वो किस एंगल पे थ्रो की जाए कि maximum height कवर करे। तो एच मैक्सिमम हमें पूछा, क्या पूछा, एच मैक्सिमम। अब एच का फॉर्मूला क्या है, U square sine square theta upon two G. तो बताओ अब इसमें यू तो चेंज हो नहीं सकता है, सेम velocity से फेंका, लेकिन हाइट कैसी होनी चाहिए, maximum. हाइट मैक्सिमम होने के लिए अब इसमें जी भी कांस्टेंट है एक तरीके से, यू भी कांस्टेंट है, क्योंकि वो तो इसमें चेंज क्या है, साइन थीटा की वैल्यू। तो साइन थीटा अगर मैं बोलूं साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, वन। तो अगर ये साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे आ जाए तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, एच मैक्सिमम हो जाएगी। तो मैं कहूँ H equal to U square sine, sine theta की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, वन। तो यू स्क्वायर डिवाइडेड बाई क्या होगा, two G. U H maximum equal to क्या होगा, U square by two G. अब इतनी बात हमें समझ में आ गई। इसका मतलब थीटा इक्वल टू अगर मैं 90 डिग्री पर किसी ऑब्जेक्ट को क्या करूँ, थ्रो करें, क्योंकि साइन, साइन 90 की वैल्यू कितनी होती है, वन। तो साइन अगर मैं बोलूं यहाँ पे इसकी।